नमस्कार दोस्तों, एक और PYQ सीरीज में आपका स्वागत है। हम लोग MODERN HISTORY के पिछले सालों के प्रश्न देख रहे हैं। इस सीरीज में अभी तक हम लोग 210 क्वेश्चन कर चुके हैं और एक प्लेलिस्ट भी बन गई है, तो अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो एक बार उनको भी देख लीजिएगा। और मैं एक चीज़ आपको और बता दूं, जब आप ये पूरी सीरीज कंप्लीट कर लेंगे तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपका MODERN HISTORY बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। तो इस सीरीज को ध्यान से फॉलो करिए और इसको आगे भी देखते रहिए। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हो। पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। One of the following sought to have the provisions of the War Time Defence of India Act used against the Gadar movement in Punjab in 1915 maintained in peace time also. 1915 में पंजाब में गदर आंदोलन के खिलाफ इस्तेमाल किए गए भारत के युद्धकालीन रक्षा अधिनियम के प्रावधानों की मांग करने वाले निम्न में से एक शांति समय में भी बनाए रखा गया। देखिए क्वेश्चन का मतलब यह है, 1915 में भारत में डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट लाया गया। कौन सा अधिनियम लाया गया? युद्धकालीन रक्षा अधिनियम। अब ये उस समय लाया गया, उस समय पे प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था। कब चालू हुई थी प्रथम विश्व युद्ध? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 1914 में स्टार्ट हुई थी, तो भारत में भी लाया गया। अब ये बोला जा रहा है कि इनमें से कौन, इन ऑप्शंस में से इसमें से किसने मांग करी थी कि ये वाला युद्धकालीन रक्षा अधिनियम डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट इसको शांति समय में भी लाया जाए, पीस टाइम में भी बना के रखा जाए। ठीक है, क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है। अब देखिए जो डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट था इसमें था क्या, अंग्रेजों ने ऐसा कर दिया था कि जो यहाँ पे जो भी सिविल लिबर्टीज, जो मूल अधिकार बहुत थोड़े भी दिए हुए थे हम भारतियों को, बहुत हल्के से थे, बहुत थोड़े से दे रखे थे, उसमें भी वो लोग क्या कहते हैं वापस ले लेते थे, उसको भी वो कर दिया था, खत्म कर दिया था। और बोला ये क्या, मान लो कि अंग्रेज कोई कानून लाए, आप कानून के खिलाफ में अगर विरोध कर रहे हो तो सीधा अंग्रेज आपको जेल में डालेंगे, ना ही कोई वारंट की जरूरत पड़ेगी ना कुछ, और फिर आपका ट्रायल भी नहीं होगा, मतलब आपको न्यायालय भी नहीं लेकर जाए जाएगा और आपकी सुनवाई भी नहीं कराई जाएगी, वहां पे सीधा आपको जेल में डाल दिया जाएगा। ऐसा कठोर कानून था। साथ ही साथ अगर आप न्यूज़पेपर में कुछ लिख रहे हो, फ्रीडम ऑफ स्पीच, देखिए फ्रीडम ऑफ स्पीच अब इस समय का कंसेप्ट है, आजादी के बाद हम लोग को मिला है, लेकिन उस समय पे तो था ही नहीं। और जो हल्का फुल्का था, हल्का फुल्का जो लोग लिखते थे उस पर भी बैन लगा दिया था। किससे? डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट से। बोला गया था अगर ज्यादा तुमने हमारा विरोध करा न्यूज़पेपर में, फिर हम आपकी प्रेस भी बंद कर देंगे, अंदर डाल देंगे जेल में। तो ये एक बहुत खतरनाक कानून था डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट। और इसमें यही बोला जा रहा है कि किसने मांग करी कि पीस टाइम में भी लाया जाए, तो इसका करेक्ट आंसर आपका लॉर्ड हार्डिंग। ठीक, कौन? लॉर्ड हार्डिंग ने मांग करी। ठीक है, अच्छा लॉर्ड हार्डिंग के बारे में ध्यान रखिएगा, ये भारत के वाइसरॉय रहे हैं कब से? 1910 से लेके 16 तक। ये भारत के वाइसरॉय गवर्नर जनरल बने। कौन? Lord Hardinge.
अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The massacre of the crowd at Jallianwala Bagh at Amritsar took place on, Amritsar के जलियांवाला बाग में भीड़ का नरसंहार हुआ था, किस दिन हुआ था? देखिए अगर आपको सिर्फ इतना पता हो कि जलियांवाला बाग जो मैसेकर है वो हुआ है 1919 में, तो आप ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर लोगे, क्योंकि थोड़ा फैक्चुअल इसमें ऑप्शंस दे रखे हैं, फैक्चुअल क्वेश्चन है। देखिए 1919 का सिर्फ एक ही क्वेश्चन ऑप्शन है, तो आपका बी हो गया 13 अप्रैल 1919। अब इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ 1919 ही याद कर लो। अब देखो क्वेश्चन में ऐसा आ सकता है ऑप्शंस में कि 1919 ही सारी डेट्स हो, सारे साल हो और तारीख अलग अलग दे दी गई तो, तो फिर बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा 13 अप्रैल 1919 को हुआ है। कौन सा? जलियांवाला बाग नरसंहार। अब ये हुआ क्यों था, इसके पीछे भी की भी कहानी है। देखिए अंग्रेज भारत में लाए थे रोलेट एक्ट। कौन सा? रोलेट एक्ट, ठीक है, रोलेट अधिनियम लाए थे। उसके खिलाफ में भारत में काफी विरोध हो रहा था। तो एक विरोध पंजाब में भी था। अब पंजाब में मार्शल लॉ लगा हुआ था, वहां पे ये था लोग इकट्ठा होने को अंग्रेजों ने मना करा था। लेकिन अब मना इसलिए करा था कि लोग फिर क्या कर रहे थे, काफी ज्यादा प्रदर्शन कर रहे थे और क्या कहते हैं तोड़फोड़ हो रही थी, इसलिए अंग्रेजों ने मना किया। लेकिन <clears throat> कुछ लोग जाके जलियांवाला बाग में शांति से शांति से जाके इकट्ठा हुए और वो आराम से इस अधिनियम के खिलाफ में विरोध कर रहे थे। ना वो भीड़ जो थी उग्र हो रही थी, ना उस वो कहीं आग लगा रही थी, वो शांति से जलियांवाला बाग में बस प्रदर्शन कर रही थी। किसके खिलाफ? ये आपके रोलेट एक्ट के खिलाफ, ठीक है। लेकिन उसी समय जनरल डायर आए, उन्होंने कहा कि हमने तो इकट्ठा होने को बोला नहीं था, और उन्होंने एंट्री एग्जिट दोनों बंद कर दी और साथ ही साथ फिर गोलियां चलाना चालू कर दी थी। उसमें बहुत मासूम जो हमारे भारतीय थे उनकी जान चली गई, ठीक है। तो ये थी जलियांवाला बाग के पीछे की कहानी, क्योंकि वो लोग प्रदर्शन कर रहे थे किसके खिलाफ में, हमारे भारतीय रोलेट एक्ट के खिलाफ में, और फिर जनरल डायर आए, उन्होंने गोलियां चलाई, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The second round table conference at London was held in the backdrop of the, London में दूसरा गोलमेज सम्मेलन की पृष्ठभूमि में आयोजित किया गया था। मतलब कब हुआ ये, बोले जरा किसके बैकड्रॉप में। देखिए पहली गोलमेज सम्मेलन में तो गांधी जी नहीं जा पाए थे, इतना ही कांग्रेस जा पाई थी। तो दूसरा गोलमेज सम्मेलन था उस टाइम पे था क्या भारत में, अच्छा दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ कब है, 1931 में हुआ है, पहले तो ये ध्यान रखिए। उस समय भारत में क्या चल रहा था, सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चल रहा था, और बहुत से हमारे भारतीयों को गांधी जी और कांग्रेस के बड़े बड़े नेताओं को जेल में भर दिया था। तो उस समय जो वाइसरॉय थे उनका नाम था इरविन, लॉर्ड इरविन। उन्होंने गांधी जी के साथ में एक संधि करी, उसका नाम पड़ा अरविंद गांधी पैक्ट या गांधी इरविन पैक्ट। उसमें यह बोला कि देखो हम आपको जेल से छोड़ दे रहे हैं और आप अपना सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को बंद करो, ठीक है। साथ में आप फिर दूसरे गोलमेज सम्मेलन में जाइए और वहां पे बात करिए कैसे भारत का आगे जो संविधान व्यवस्था है, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स, वो कैसे होने चाहिए।
ठीक, तो इस समय ये था आपका गांधी इरविन पैक्ट। क्या था, गांधी जी लोग जेल में थे क्योंकि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चल रहा था। इरविन ने कहा, लॉर्ड इरविन ने, कि आप ऐसा करो, इस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को बंद करो और हम आप लोग को छोड़ दे रहे हैं, साथ ही साथ में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में जाके आप भारत को रिप्रेजेंट करो, ठीक है। तो ये था गांधी इरविन पैक्ट। तो इसके बैकड्रॉप में हुई है गोलमेज, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। करेक्ट आंसर क्या है, गांधी इरविन पैक्ट, ये ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। In 1932 by passing one of the following orders the All India Congress Committee was declared unlawful. 1932 में निम्नलिखित में से किसी एक आदेश के साथ अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी को गैर कानूनी घोषित कर दिया था। आदेश कौन सा था, बोला जा रहा है एक आदेश के साथ में उसको <clears throat> गैर कानूनी घोषित कर दिया था 1932 में, और वो कौन सा आपका क्या कहते हैं आदेश था, ये पूछा जा रहा है इस क्वेश्चन में। तो वो था आपका अनलॉफुल एसोसिएशन ऑर्डिनेंस। कौन सा, गैर कानूनी एसोसिएशन अध्यादेश। तो ध्यान रखिए, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए इंपॉर्टेंट तो क्या, फैक्चुअल क्वेश्चन है ये, इतने फैक्चुअल। देखिए अब bpsc पूछना है थोड़ा कम कर दिया है bpsc ने, अब थोड़ा वो कंसेप्चुअली पूछेगा आपसे, या तो क्रोनोलॉजी पूछ लेगा कौन कौन से एक्ट की हुई। तो अगर तब भी आ जाए तो मैंने आपको बता दिया कौन से एक्ट के हिसाब से, अनलॉफुल एसोसिएशन ऑर्डिनेंस। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The founder of the Indian National Congress was a, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो किन्होंने फाउंड करा था इंडियन नेशनल कांग्रेस को, उनका नाम था ए ओ ह्यूम। क्या नाम था, ए ओ ह्यूम नाम था, ठीक है। अब ये क्या थे, एक ब्रिटिश के रिटायर्ड सिविल सेवक थे, सिविल सर्वेंट थे, जैसे आज के समय में ब्यूरोक्रेट होते जो आईएएस ऑफिसर रिटायर्ड हो जाते हैं, आईपीएस ऑफिसर रिटायर्ड हो जाते हैं, आईआरएस रिटायर्ड हो जाते हैं, तो वैसे उस समय पे ये रिटायर्ड सिविल सेवक थे, ध्यान रखिएगा। और कब बनी है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, वो बनी है आपकी 1885 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi close English compatriot during the freedom movement और मतलब उनके जो दोस्त थे वो कौन थे। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी करीबी अंग्रेजी हम वतन थे, कौन थे, मतलब जिन्होंने ऐसे अंग्रेज जिन्होंने महात्मा गांधी का साथ दिया है राष्ट्रीय आंदोलन स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान, बोला है कि आप जो है वो सही कर रहे हो, तो उनका नाम पूछा जा रहा है, उनका नाम है आपके रिवर्ट चार्ली एंड्रयूज। क्या नाम है, Revert Charlie Andrews, Charlie Andrews. Important है क्वेश्चन, ये तो पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन क्या है, the first Indian to hold office as governor general of independent India was. स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल के रूप में पद संभालने वाले पहले भारतीय थे। देखिए हुआ क्या, 1947 के पहले ये पोस्ट थी आपकी गवर्नर जनरल की। अब जब हमें आज़ादी मिली 1947 के बाद में, तब भी ये गवर्नर जनरल का पोस्ट रहा है 1950 तक। पहले जो गवर्नर जनरल थे स्वतंत्र भारत के, पहले की बात करी जाए, पहले इंसान, तो वो थे लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है पहले भारतीय, फर्स्ट इंडियन, पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो उसके हिसाब से कौन सा होगा आपका करेक्ट आंसर? वो होगा सी राजा गोपालाचारी, ठीक है। क्या करेक्ट आंसर है? सी राजा गोपालाचारी। ऐसे समझिए उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में दो गवर्नर जनरल बने हैं, ठीक है। पहले बने आपके वही लॉर्ड माउंटबेटन और दूसरे बने ये सी राजा गोपालाचारी, ठीक। अगर पूछ ले पहला गवर्नर जनरल कौन था स्वतंत्र भारत का, तो लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक। अब बोला जाए पहले भारतीय आपके गवर्नर जनरल कौन थे, तो फिर वो हो जाएगा सी राजा गोपालाचारी, क्योंकि ये तो भारतीय थे नहीं। अब उसके बाद में जब सी राजा गोपालाचारी गवर्नर जनरल थे, उसके बाद में इस पोस्ट को खत्म कर दिया था, इस पोस्ट की जगह पे कौन सा पद आ गया था, वो आ गया था आपके राष्ट्रपति प्रेसिडेंट का। तो मतलब यही आखिरी भी गवर्नर जनरल है स्वतंत्र भारत के। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Mahatma Gandhi held that participation in the Second World War meant a violation of the principle of. Mahatma Gandhi के अनुसार द्वितीय विश्व युद्ध में भागीदारी का मतलब किस सिद्धांत का उल्लंघन था? पहली चीज तो ये समझिए, प्रथम विश्व युद्ध में भी अंग्रेजों ने हिस्सा लिया, दूसरे विश्व युद्ध में भी अंग्रेजों ने हिस्सा लिया। और तो और क्या करा, ये जो भारत था हमारा, ये तो अंग्रेज साम्राज्य के अंडर में ही आ रहा था ना, ब्रिटिश इंडियन एम्पायर में। तो जब अंग्रेजों ने हिस्सा लिया, उन्होंने बोला कि जो ब्रिटिश इंडिया है ये भी हिस्सा ले रहा है, मतलब हम लोगों से पूछा ही नहीं गया और इंडिया को ढकेल दिया सेकेंड वर्ल्ड वॉर। मतलब जो भारत के सैनिक थे उनको भी भेज दिया गया सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। अब उस समय जो गांधी जी थे और बाकी लोग, तो उन्होंने कहा कि देखो बिना पूछे आप लोग ये कर ले रहे हो, लेकिन <clears throat> Gandhi ji ने तब भी कहा था कि चलो हम अंग्रेजों का समर्थन करते हैं इस समय पे, क्योंकि अगर मान लो हम सम, इनका समर्थन करें सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम में तो बाद में ये हमें कहो आज़ादी दे दे, ठीक। लेकिन इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि जो भागीदारी करी थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, वो किस सिद्धांत का उल्लंघन था। देखिए तो महात्मा गांधी के हिसाब से एक ही सिद्धांत को फॉलो करते, सबसे ज्यादा फॉलो करते थे, वो थे अहिंसा। तो कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? अहिंसा, नॉन वायलेंस। क्योंकि जब वॉर हो रही है तो वो अहिंसा का तो उल्लंघन है, क्योंकि जान तो उसमें जाएगी। अगला क्वेश्चन क्या है? The chairman of the Joint Parliamentary Committee of the 1935 bill that led to the forming of Government of India Act of 1935 was. संयुक्त संसदीय समिति 1935 विधेयक के अध्यक्ष कौन थे, जिसके कारण भारत सरकार अधिनियम 1935 बना? देखिए जब 1935 भारत सरकार अधिनियम आए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, पहले तो इसके बारे में बात कर लीजिए। जो हमारा संविधान इस समय बना हुआ है उसके बारे में बोला जाता है, बोला जाता है भी कि काफी सारे प्रावधान हमारे संविधान में किससे लिए गए, इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से, भारत सरकार अधिनियम 1935, मतलब लगभग 70-80% इसी से कॉपी करा है। बहुत जो एक्सपर्ट्स है वो लोग बताते हैं कि एकदम 70-80% इसी का फोटो कॉपी कर दिया है, ठीक। अब ये बोला जा रहा है कि जब ये आपका बना उस समय जो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी थी उसके अध्यक्ष कौन थे, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका लॉर्ड लिनलिथगो, ठीक है, ए है लॉर्ड लिनलिथगो। क्या नाम है इनका? लॉर्ड लिनलिथगो। तो ये अध्यक्ष थे संयुक्त संसदीय समिति के। उसके बाद में भारत के वाइसरॉय भी रहे हैं, कब? 1936 से लेके 1944 तक, ठीक है। कब तक रहे हैं? 1936 से लेके 1944 तक। कौन? लॉर्ड लिनलिथगो। और जिस आपकी कमेटी ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट बनाया उसके ये अध्यक्ष भी थे। Who among the following presidents held office for two consecutive terms? निम्नलिखित में से किस राष्ट्रपति ने लगातार दो कार्यकाल के लिए पद संभाला? देखिए बोला जा रहा है, अब <laughs> जब राष्ट्रपति का पद बन गया उसके बाद बोला जा रहा है, जब आजाद भारत की बात हो रही है कि कौन से राष्ट्रपति ऐसे थे जिन्होंने दो बार आपका प्रेसिडेंट का ऑफिस संभाला है, ठीक है। तो देखिए वो रहे हैं आपके जो हमारे पहले राष्ट्रपति थे देश के, उनका नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। वो दो बार इलेक्ट होके आए हैं, ठीक है। कितनी बार इलेक्ट होके आए हैं? दो बार इलेक्ट होके आए हैं। कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो करेक्ट आंसर क्या है? डॉक्टर राजेंद्र। एक चीज और ध्यान रखिए, भारत में जो राष्ट्रपति हैं वो कितनी भी बार चाहें वो फिर से चुनाव लड़ सकते हैं राष्ट्रपति का। मतलब एक बार आप राष्ट्रपति बने, पांच साल कंप्लीट हुए, कार्यकाल पांच साल का है, फिर अगर आपका मन करे तो आप फिर राष्ट्रपति के चुनाव के लिए चुनाव लड़ सकते हो, और मान लो जीत जाओ तो और बढ़िया, फिर तीसरी बार भी चुनाव लड़ सकते हो, फिर चौथी बार भी, जितनी बार आपका मन हो। लेकिन अमेरिका में क्या, अमेरिका में सिर्फ मान लीजिए कोई दो बार अगर राष्ट्रपति बन गया, उसके बाद में वो फिर वहां पे राष्ट्रपति नहीं बन सकता। कहाँ पे? अमेरिका में। जैसे बराक ओबामा 2008 में बने वहां पे यूएसए में, फिर 2012 में भी बने, फिर जब 2016 में चुनाव हुआ था फिर उन्होंने चुनाव भी नहीं लड़ा, क्योंकि वहां पे प्रावधान ही नहीं है कि दूसरे दो बार से ज्यादा कोई चुनाव भी लड़ सके। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये ध्यान रखिए, ठीक है। तो यही थे आपके इस वीडियो के क्वेश्चंस। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब, अपने दोस्तों में भी शेयर करिए ताकि वो लोग भी सीरीज को देखें। यहीं पे वीडियो भी खत्म करते हैं। नमस्कार।